सेकंड मैथेडेडेड फ्रॉम अल्कली मेटल सल्फोनेट्स यह एंचियार्टी में भी कुश्चन है और बड़ा पॉपुलर है पेपरों में भी आता है अब करना कैसे इसको इससे पहले कि हम सीधा माहा से शीरू करें आप देखो यह आपके पास बेंजीन है जिस एच ने रियक्शन में पार्टी स्पेड करना है वो शो कर दिया है इसमें एड़ किया सल्फिरिक एसिट समय बेटर आजाए इसलिए ऐसे लिख लिए है बना तो भई है एच टू है सुफोर तो जो पहली रियक्शन है वो तो हम सल्फोनेशन कर रहे है और हीट यहां पर कहां करते हैं अप टू 80 डिग्रीज जो स्टैंडर्ड किंडिशन है पर सल्फोनेशन तो यहां से वाटर प यह बन गया SO3H यह बच्छी कहा So3Aब देख सकते हो So3H बन्जीन सअफोनिक असेड Benzene Sulphonic Acid इस काल्यूब बेसे नहीं भी Benzene Sulphonic Acid है इस भी वन वर्ड नेम भी आगे बोल्ट निए तो ऐसे लिख रहे है Benzene Sulphonic Acid विव आपको बेटर नजर आए Benzene Sulphonic Acid Sulphonic Acid में नच्छल गाब है आगे इस में नच्छ डाल दिया SO3H प्लस नच्छ अब ये Acid है और ये Base Fundamental Reaction of Chemistry Acid plus Base equals Salt plus Water तो यहां से H और यहां से OH Water बार ये बन गया है Sodium Benzene Sulphonate Sodium Benzene Sulphonate ये बना Alkly Metal Sulphonate Practically Method यहां से शुरू होता है लेकिन मैंने एक स्टेप पीछे से किया कि समझ अच्छा है अब जो Actual Method है इसलिए हम क्या करते हैं तो ये आ गया Alkly Metal Sulphonate जो अभी हमने बनाया इसमें भी NUH डाल दिया और Heat किया 300 degrees पे 2 NUH तो वैसे ही समझाने के लिए दुनों NUH अलग लिख लिए जैसे मैंने पिछले मैंतल में किया तो यहां से Water Bar और ये Sodium Sulphide Bar ये Water बन गया ये Na2 देखो Na2SO3 Sodium Sulphide तो बच्चा क्या मारे पास Na2SO3 minus water तो यहां बच्ची है Sodium Phenoxide वह स्टेब अगला स्टेब सेम दैलूद HCl डाल दिया minus NaCl तो ये बन गया Phenol ये बन गया Phenol गोति?